नमस्ते फ्रेंड्स, मैं Anjana Radiya Sparkle Kitchen में आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ चटपटा, स्पाइसी और बहुत ही हेल्दी, टेस्टी बनने वाले सलाद की रेसिपी। तो चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम वेजिटेबल्स देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने सब वेजिटेबल्स लिए जो मुझे पसंद है। आप अपनी पसंद के हिसाब से जो भी वेजिटेबल सलाद में खाते हो वो वेजिटेबल का यूज़ कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक पत्ता गोभी, एक नींबू, आधा बीटरूट, देखिए मैंने सब चीज़ें साफ करके छील के रखी है। और एक गाजर लिया है यहाँ पे, उसे भी मैंने छील के रखा है। और ये दो ककड़ी है, एक अनियन है। अनियन अगर आप नहीं खाते हो तो आप स्किप कर सकते हो। और एक टमाटर और ढेर सारा हरा धनिया। तो इस तरह से आप जो भी सब्जी सलाद में खाते हो उसे आप ले सकते हो और जो भी सब्जी आपको नहीं पसंद है उसे आप हटा सकते हो। और अब सब चीज़ों को हम अच्छे से चॉप कर लेंगे। तो देखिए इस तरह से बारीक बारीक हम धनिया को काट के एक कटोरी में ले लेंगे। अब हम पत्ता गोभी को भी काट लेंगे और सबको हमें लंबा लंबा स्लाइस में कट कर लेना है। तो देखिए इस तरह से लंबा लंबा हम गोभी को कट कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम गोभी को कट कर लेंगे और उसे बाउल में ऐड कर देंगे। और अब बाद में बीटरूट को भी इस तरह से ऐड करेंगे। तो देखिए इस तरह से पहले हम स्लाइस में कट करेंगे और फिर बाद में इसके लंबे लंबे स्लाइस करेंगे। तो देखिए इस तरह से हम लंबा लंबा बीटरूट को काट के रेडी कर लेंगे और काटने के बाद इसे भी हम बाउल में ऐड कर देंगे। अब हम कैरेट को कट कर लेते हैं। तो कैरेट को भी इस तरह से लंबा लंबाई में काटेंगे और फिर इसके इस तरह से स्लाइस बना के फिर इसे लंबा लंबा काट लेंगे। तो देखिए इसे भी हम कैरेट को भी सारे को इस तरह से काट के रेडी कर लेंगे। और सब चीज़ों को अगर हम एक समान काटते हैं तो हमारा सलाद दिखने में बहुत ही सुंदर लगता है और इसे खाने में भी आसानी रहती है। तो देखिए इस तरह से कैरेट को भी लंबा काट के हम बाउल में ऐड कर देंगे। अब ककड़ी को भी इस तरह से लंबा काट लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम छोटे-छोटे टुकड़े करके उसके स्लाइस कर लेंगे और फिर लंबा-लंबा इसे काट लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम ककड़ी यानी कि खीरे को अच्छे से काट के फिर बाउल में ऐड कर देंगे। और अब टमाटर को भी इस तरह से स्लाइस करके फिर उसे लंबा लंबा काट लेंगे। अगर टमाटर काटने में दिक्कत हो रहा है तो आप छोटे-छोटे टुकड़ों में भी इसे काट के ले सकते हो, क्योंकि टमाटर ज़्यादा दिखते नहीं है और वो मिक्स हो जाते हैं तो आपको पता नहीं चलेगा। और प्याज को भी इस तरह से लंबा लंबा काट के इनके सारे लच्छे हमें अलग कर लेने हैं ताकि प्याज भी हमारे बहुत ही सुंदर दिखे और हमारा सलाद बहुत ही अच्छा बने। तो देखिए यहाँ पे सारी सब्जियाँ हमारी कट के रेडी है। तो जो हरा धनिया हमने काट के रखा था उसे हम ऐड कर देंगे और आधी टीस्पून ओरेगानो और आधी टीस्पून यहाँ पे मिक्स हर्ब ऐड करेंगे। अगर आपके पास मिक्स हर्ब और ओरेगानो नहीं है तो आप इसकी जगह पे काली मिर्च का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने आधी टीस्पून चिली फ्लेक्स का यूज़ किया है और आधी टीस्पून जितना मैंने काला नमक लिया है। यहाँ पे हमें नमक का बहुत ही कम यूज़ करना है क्योंकि इस सलाद में अगर नमक थोड़ा सा भी ज़्यादा हो जाएगा तो आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा और कड़वा कड़वा लगेगा। इसलिए हमें काले नमक का ही यूज़ करना है और सिर्फ आधी टीस्पून नमक ही ऐड करना है। और बाद में आधे नींबू का जूस ऐड करके सलाद को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमारा बहुत ही चटपटा, स्पाइसी, चटाकेदार और हेल्दी सलाद हमारा बनके रेडी है। तो देखिए ये कितना सुंदर और टेस्टी दिख रहा है। जितना ही ये टेस्टी है उतना ही ये हेल्दी बनके तैयार होता है। तो देखिए अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और मेरी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो देखिए इसे हम सर्विंग प्लेट में सर्व कर देंगे। तो देखिए ये हमने अलग-अलग सब्जियां इसमें यूज़ करी है तो ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनके तैयार होता है। उस और इसमें सारे मिनरल्स और विटामिन्स आपको मिल जाएंगे। तो आप इस सलाद को ज़रूर बना के ट्राई करना और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। और ऊपर से हम हरा धनिया स्प्रिंकल कर देंगे ताकि हमारा सलाद बहुत ही सुंदर दिखे। तो देखिए हमारा सलाद बहुत ही अच्छे से बन के रेडी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करना। तो चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।